संगम नगरी प्रयागराज में गंगा, यमुना और टोंस नदियां अभी खत्रे के निशान से उपर बह रहे हैं दूर दराज के इलाके तालाब में तब्दील हैं और ऐसे में जो सरकारी अमला है वो उतनी मुस्तेदी अभी नहीं दिखा पा रहा है तमाम दूर दराज के जो इलाके हैं वहाँ नाओ तक नहीं पहुँच पा रही हैं ऐसे में लोगों को जुगाड का सहारा लेना पड़ रहा है हम इसके नजदीक चलते हैं और जानने की कोशिच करते हैं कि आखिर इसने किस तरह से जुगाड से ये नाओ बनाई है और आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी है जिसकी वज़े से ये अपनी जिंदगी को खत्रे में डालते हुआ इस तरीके से आगे बढ़ रहा है क्योंकि ये खतरनाक है इसमें ये पानी में गिर सकता है इसकी जान जा सकती है आप देखिये किस तरीके से जुगाड के सहरे नाओ तयार की गई है बांस बानदा गया उसके नीचे धर्माकोल है और धर्माकोल का ही चपू इसने बनाया हुआ है और उसी के सहारे ये और बढ़ता चला किसंदा आपाइब का शुच संदो हएं जिससे आंफ नहीं कोई लेई निया रहा हम अपना व्यष्ता करके जाए हैं को steeds कोई नाव और कोई सुविधा कोई प्राशासन की तरफ से कोई मदद नहीं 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 भी जांटाए कस लोगवाomme कि इसलिए हम जा रहें दवा लेने आपको डर नहीं लग रहे बिटा कि इतना यह तो आप पानी में इतने डूब सकते हैं नहीं पहरना आता है झी जुगार से नहीं बनाई है जी जुगारी जए अब जाई दवा लीजे और यह आप हमारी तरफ से यह दूद ले लिजे बिस हमें आप सूचना दीजेगा तो थोड़ा सा हमारे नाव वाले थोड़ा दूरी बनाईए ताकि हम एक बार फिर से दिखा सके कि देखें ये कितना खतरनाक है और किस तरीके से जुगाड से ये नाव बनाई गई है नीचे थर्माकोल है बेटा आप अपनी नाव को ये जो बनाया गया है और किस तरीके से लेट करके ये नाव को चलाते हुए मतलब ये जुगाड भी कह सकते हैं इसकी तारीव भी की जा सकती है लेकिन इसकी बेबसी और मजबूरी ये समझे कि भाई की दवा लेने जाना है और नाव यहां तक नहीं मिल पा रही है इसलिए इसको इस तरीके से जुगाड के जरिए जाना पढ़ रहा है बाहर की तरफ तो समझा जा सकता है कि प्रियागराज में बाढ़ की तबाही जबरदस्त है जो रिहाईशी बस्तियां हैं वो तालाब में तब्दील हैं और सरकारी सुविधाएं वहां तक नहीं पहुंच पा रही है कई लाकों में तो नाव भी नहीं पहुंच पा रही हैं इका दुका जो नावें चल रही हैं वो काफी देर बाद वहां पहुंच पाती हैं और लोगों को इसी तरीके से मुसीबतों का सामना करना पढ़ रहा है अपनी जिन्दगी को खत्रे में डालना पढ़ रहा है मुहम झाल झाल